हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, प्रेगनेंसी कंसीव करने से पहले ही जब प्रेगनेंसी कोई भी महिला प्लान करती है तो उसे हमेशा ये चिंता होती है कि वो प्रेग्नेंट हो चुकी है या नहीं, इसका अंदाज़ा उसको पीरियड्स मिस होने से पहले लग जाए। आज के वीडियो में मैं कुछ ऐसे स्पेशल सिम्टम्स की बात करूंगी जिसको महसूस कर कर पीरियड डेट के आसपास या पीरियड मिस होते ही इन लक्षणों से आप काफ़ी आसानी से बिना किसी टेस्ट के पता लगा पाएंगे कि आप प्रेग्नेंट हुई हैं या नहीं हुई हैं। और ये खास और महत्वपूर्ण बदलाव साइंटिफिक प्रूवन वेस्ट है, जिसकी वजह से आपके स्किन में कुछ ऐसे बदलाव होते हैं जिसके कारण आपको बहुत आसानी से प्रेगनेंसी का पता लगाने में मदद मिल जाएगी। होता ये है कि अगर कोई भी महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसके शरीर में हार्मोनल बदलाव बहुत तेज़ी से होते हैं। हार्मोन्स के परिवर्तन की वजह से ही उनके शरीर में तमाम लक्षण दिखाई देने शुरू हो जाते हैं और इनमें से सबसे पहला लक्षण होता है कि त्वचा की रंगत निखर जाना। अगर आपकी त्वचा स्पेशली चेहरे की बहुत ज़्यादा खिली खिली सी हो गई है, आपने कोई क्रीम का इस्तेमाल नहीं किया है, आपने किसी भी तरह का कोई प्रोडक्ट नहीं लगाया है, फिर भी आप डे बाय डे देख रही हैं कि आपकी त्वचा बहुत ज़्यादा खूबसूरत होती जा रही है, तो ये रिलेट करता है प्रेगनेंसी सिम्टम से। इसका कारण ये है कि जब एक महिला गर्भ धारण कर लेती है तो उनके शरीर में लगभग चालीस प्रतिशत से ज़्यादा ब्लड का सर्कुलेशन तेज़ी से होना शुरू हो जाता है, क्योंकि अगर आपके गर्भ में एक भ्रूण पल रहा है तो उसके विकास के लिए शरीर को सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण काम करना होता है कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड की सप्लाई यूट्रस की तरफ भारी मात्रा में भेजना, और जिसकी वजह से आपके शरीर में ऑक्सीजन का कंजप्शन भी बढ़ जाता है और जिसके कारण बॉडी में घूमता हुआ ऑक्सीजनेटेड ब्लड आपके त्वचा की रंगत को भी निखार देता है। इसके साथ ही आपको दूसरा बदलाव दिखाई देगा कि आपके त्वचा में कई बार चेहरे पे मुहासे आने लगते हैं। इन मुहासों का आने का कारण ये होता है कि जब शरीर में प्रोजेस्ट्रॉन की मात्रा बढ़ती है तब आपके त्वचा में जो ऑयल प्रोड्यूस होता है नेचुरली आपके फेस में या हमारे स्किन की लेयर के नीचे एक तरह का प्राकृतिक रूप से तेल बनता है और ये आपके त्वचा को नरिश रखने के लिए होता है प्राकृतिक रूप से। और इस जो तेल है उसके प्रोडक्शन में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन के बढ़ने की वजह से बढ़ोतरी होने लगती है, इसे ट्रिगर करता है, जिसकी वजह से आपके चेहरे पे कील मुहासे निकलने लगते हैं कि क्योंकि त्वचा की जो नेचुरली ऑयलिंग जो प्रोडक्शन है वो बढ़ जाती है। अब तीसरा और बहुत महत्वपूर्ण बदलाव ये दिखाई देगा कि कई बार प्रेग्नेंट महिला को सेकेंड ट्राइमेस्टर में जाने के बाद पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम होने लगती है। जैसे ही तीसरा महीना ख़त्म होता है झाइयाँ सी चेहरे पे दिखाई देने लगती है।
ऐसा कुछ महिलाओं के साथ ही होता है, लेकिन काफ़ी कम तादाद में ऐसी महिला भी आपको मिल जाएगी जिनकी त्वचा प्रेगनेंसी में काली पड़ रही है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि प्रेगनेंसी में हार्मोनल बदलाव की वजह से एक हार्मोन होता है जिसे कहते हैं मेलानोसाइटिस। जब आपके बॉडी में प्रेगनेंसी हार्मोन्स बढ़ते हैं, प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन, तब ये मेलानोसाइटिस को ट्रिगर करते हैं, जिसकी वजह से ये हार्मोन काफ़ी जल्दी से बढ़ता है। और जिन हिस्से में वो आपकी त्वचा की रंगत पहले से ही काली है वो और भी अधिक काले रंग की या भूरे रंग की दिखाई देने लगती है। इसका नतीजा कि प्रेग्नेंट महिला के फेस पे भी कई बार झाइयाँ दिखाई देती। तो अब यदि आपको ऐसी परेशानी आ रही है तो आपको क्या करना चाहिए? आपको सबसे पहला काम करना है कि आपको वो सारे ही फल फ्रूट खाने चाहिए जिसकी वजह से आपके शरीर में आयरन की मात्रा बढ़ सके। तो आप अच्छे से जो सीजनल फ्रूट्स आते हैं वो खाइए, जिसमें सिट्रिक एसिड पाए जाते हैं, खट्टे फल फ्रूट वो खाइए। साथ ही साथ अनार, चुकंदर और गाजर, टमाटर का जूस या सूप लेना बहुत ज़रूरी होता है। इसी के साथ साथ आपको पालक, हरे पत्तेदार सब्जियों का सेवन करना और अगर त्वचा में कील मुहासे ज़्यादा आ रहे हैं तो त्वचा की साफ सफाई पे ज़्यादा ध्यान देना होता है। आप अपने चेहरे को बार बार साफ पानी से धो सकती हैं। किसी भी केमिकल वाले प्रोडक्ट को फेस पे अप्लाई नहीं करना चाहिए। इस समय आप चाहें तो हल्दी का पेस्ट, मुल्तानी मिट्टी का पेस्ट आप अपने फेस पे फेस पैक के जैसे इस्तेमाल कर सकती हैं। कच्चे दूध में आप चाहें तो भिगोए हुए बादाम का पेस्ट भी जिन हिस्सों में आपको ज़्यादा कालापन महसूस हो रहा है उस पर लगा सकती हैं, आपको बहुत जल्दी राहत मिलेगी। और कोशिश करिए कि अपने स्किन को मॉइस्चराइज रखिए किसी भी अच्छे नारियल तेल से जिसमें मिलावट ना हो। तो इस तरह तरह से आप अपनी प्रेगनेंसी का पता बिना किसी टेस्ट के पीरियड्स मिस होने से पहले लगा सकती हैं। उम्मीद करती हूं दोस्तों कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा महिलाओं तक इस वीडियो को शेयर भी कर सकती हैं। और यदि आप चैनल पे पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। यहाँ पे प्रेगनेंसी से रिलेटेड आपको हर एक वीडियो डेली मिलेंगी जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगी। मेरा नाम पूजा है। अगली मुलाकात एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद।